हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको चिपचिपे पानी की शिकायत है? क्या आपको nightfall यानी स्वपन दोष भी होता है और आपके मसाने में गर्मी है, शरीर में गर्मी है या फिर पेशाब करने में जलन होती है और पेशाब भी बार बार आता है? तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें ताकि इन सारी समस्याओं से आप पूरी तरह छुटकारा पा सकें। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। Hello friends, welcome to Ayurveda health and wealth. किसी लड़की से बात करते करते चिपचिपे पानी का निकलना, तो ऐसी समस्या में आपको क्या करना है कि आपको वो सारी हरकतें छोड़ देनी है जो आप करते हैं, जैसे मास्टरबेशन यानी हस्तमैथुन करना, लड़कियों से फोन पर बात करना, पॉर्न मूवी देखना, इन सबको हो सके तो बंद ही कर दें, जिससे क्या होगा कि आपकी बॉडी में चेंजेस आने शुरू होंगे, जैसे आपकी हेल्थ अच्छी होनी शुरू होगी, आपकी स्ट्रेस कम होगी, आपके स्पर्म्स काउंट्स यानी शुक्राणु भी बढ़ने शुरू होंगे और लिंग का सुकड़ना भी कम होगा। कुछ लोगों से आपने ये भी सुना होगा कि अदरक खाने से या लौकी खाने से ये समस्या ठीक हो जाएगी। अगर ऐसा होना होता तो वो तो आप खाने में वैसे ही खा लेते हो, उससे कुछ नहीं होता। फिर आप किसी डॉक्टर के पास जाते हो और वहां से कुछ टैबलेट्स ले आते हो और उन्हें खा लेते हो, फिर वो टॉयलेट के रास्ते से बाहर आ जाती हैं, फिर इससे कोई फायदा नहीं होता है। तो शायद ये वीडियो आप इसी वजह से देख रहे होंगे। और फ्रेंड्स, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि अगली वीडियो आप मिस नहीं करें। और अब बात करते हैं कि ये बीमारी किन किन शक्लों में आती है। जैसे तनाव आया, चिपचिपा पानी निकला, फिर तनाव खत्म, अब तनाव ही नहीं आ रहा पूरे दिन में, और रात को सोए सुबह देखा अंडरवेयर में लिक्विड discharge, तो अलग अलग शेप एंड फॉर्म में ये परेशानियां आती हैं। और अब बात करते हैं कि कैसे इस समस्या से छुटकारा पाया जाए। पहली बात आपको ये पता होना चाहिए कि फ़र्क इससे नहीं पड़ता कि आपने पंद्रह हज़ार की दवाई खाई है या फिर दो सौ की, फ़र्क इससे पड़ता है कि जो दवाई आपने खाई है उस दवाई का कॉम्पोजिशन अच्छा है या नहीं। और माना कि वो एक आयुर्वेदिक दवाई है, कुछ समय तो लेगी ठीक होने में, एक महीने, दो महीने या छः महीने, तो वो बात एक हद तक ठीक है। लेकिन अगर आपको उस दवाई का पंद्रह दिन में कोई फ़र्क नहीं दिखता तो आप उस दवाई को दस साल भी खाएंगे तो भी उस दवाई से आपको कुछ नहीं होने वाला। और अब बात करते हैं कि खाने में क्या खाएं, तो आप मसाले वाली चीज़ें कम कर दें, क्योंकि जिन्हें ये चिपचिपे पानी की समस्या होती है उन्हें पेट की समस्या भी रहती है, जैसे हाजमा खराब है, खट्टी डकारें भी आती हैं, एसिडिटी है या कब्ज है, तो ऐसी सारी परेशानी उन्हें होती है। और उनमें बीस प्रतिशत ऐसे होते हैं जिन्हें लगता है कि उनका पेट साफ है, लेकिन ऐसा नहीं है, उन्हें भी पेट की परेशानी होती है पर थोड़ी कम अमाउंट में होती है। और जब तक आपका पेट ठीक नहीं है, आप आयुर्वेदिक के अंदर एटलीस्ट कोई सी भी दवाई खा लें, वो आपको फायदा नहीं करेगी। तो पहली चीज़ आपको अपने पेट पर काम करना होगा, खाने में क्या क्या खाना है और क्या क्या नहीं खाना है।
नॉन वेज बिल्कुल नहीं खाना है क्योंकि उसमें डलते हैं मसाले, तो आप हरी सब्जियां खा सकते हैं और साथ ही साथ फल भी खाने हैं। और दूध आपको रात में नहीं दिन में लेना है। फास्ट फूड अवॉइड करें जैसे बर्गर, पिज्ज़ा, मोमोज वगैरह वगैरह। और एक और बात, जब आप दवाई लें तो उसमें 30 मिनट का गैप ज़रूर रखें, सुबह भी और रात को भी। और एक और परेशानी आती है बॉडी में, चिपचिपा पानी निकलने के बाद बॉडी में वीकनेस आ जाती है, तो ये कॉमन प्रॉब्लम है। जब ऐसा डिस्चार्ज होता है तो बॉडी में वीकनेस आ जाती है। इसके लिए आप फल का कर सकते हैं इस्तेमाल। जैसा कि आप देख ही रहे होंगे, इस दवाई का नाम है Safoof Muqawwi. ये एक आयुर्वेदिक दवाई है। इसकी सामग्रियों की बात करें तो इसमें है गोंद कीकर, लाजवंती, अश्वगंधा, तेजू के फूल, बीज बंद, पीपल मग, वंशलोचन, कमरकस, गोंद कतीरा, दालचीनी, वांग भस्म, लोह भस्म, सभालू, तुक्कमे काहू, मुलैथी, बाहमा लाल, सिंघाड़ा, सफ़ेद मूसली, बिदारी खंड, दाल मखना, सकाकुल मिश्री, सतावरी, तुकमे रेहान और गोकुरु जैसी जड़ी बूटियां हैं। मैं ये दवाएं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि जिन लोगों को ये समस्याएं थी वो अब इस दवाई के वजह से पूरी तरह दूर हो चुकी हैं। और अगर वो लोग इस वीडियो को देख रहे होंगे तो इस वीडियो पर कमेंट के जरिए अपना ओपिनियन ज़रूर शेयर करें और कितने दिन में आपकी समस्या ठीक हुई। तो अगर आप इस दवाई को खरीदना चाहते हैं तो इस वीडियो पर आपको WhatsApp number दिख रहा होगा। आप इस नंबर पर अपना नाम, फ़ोन नंबर और अपना एड्रेस पिन कोड के साथ व्हाट्सएप कर सकते हैं और लिखें सर Safoof Muqawwi चाहिए। ये आपको कैश ऑन डिलीवरी पर मिल जाएगी। मतलब जब ये दवाई आपके पास आएगी जब ही आपको पैसे देने हैं। ऑर्डर करने के बाद लगभग चार से पाँच दिन लगेंगे इस दवाई को आपके पास आने में। और इस दवाई का कोर्स दो महीने का है। लगभग 10 से 15 दिन में आपको इस दवाई से फ़ायदा दिखना शुरू हो जाएगा। इस दवाई को आपको बिना गैप के साथ लेना है, क्योंकि अगर आप पहले महीने में ही ठीक हो जाने के बाद कहें कि अब तो कोई परेशानी नहीं है, अब मैं इस दवाई को बंद कर देता हूं, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि एक महीना तो ये बॉडी की परेशानियों को दूर करे में हेल्प करेगी। दूसरे महीने में ये दवाई प्रॉपर वर्क करेगी जिस तरह इसे करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं और उम्मीद है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया होगा। अब आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.